कहते हैं जुगाड पर दुनिया कायम है तो ऐसे ही कुछ जुगाड के साथ मैं प्रीती हाजिर हूँ आज की इस वीडियो में जो कि आपके लिए बहुत जादा खास है और बहुत ही जादा यूसफुल भी लगने वाली है आज की वीडियो तो जलिए फटा फट से वीडियो को शुरू करते हैं और आज की वीडियो देख लेते हैं मेरी जो पहली टिप है हमारे जो स्पेस नहीं होते हैं अलमारी में उससे रिलेटेड है अभी तो ठंड चल रही है काफी मोटे मोटे जैकेट्स होते हैं स्वेटर्स होते हैं जो कि हमें अर्जस करना पड़ता है एक ही दो हो अलमारी किसी के घर में होती है तो उसी मर्जस करना पड़ता है तो उसे किस तरीके से fold करें कि आसानी से हम अपनी अलमारी में space बना सकें तो यहाँ पर मैं fold करने का एक unique तरीका आपके साथ share कर रही हूँ जिसमें jacket को मैंने पूरा chain बंद करने के बाद सीधा ही रखा है और उसे उपर की तरफ नीचे से उठाते हुए उपर की तरफ मैंने fold कर दिया है आधा भाग हो गया है इसका जहां तक sleeve है वहां तक हमने यहां पर fold कर दिया है अब sleeve एक उठाएंगे और जो हमने fold किया था हिस्सा उसी के अंदर इसको in कर देंगे और फिर दूसरा sleeve भी उसी तरीके से अंदर हम लोग डालते हुए चले जाएंगे फिर क्या करना है अब बचा है हमारा जो उपर का portion है उसे एक बार fold करेंगे और उसके बाद दुबारा जो हमने पहले fold किया था ना उसी के अंदर in कर देंगे और ये हमारा जो fold किया हमने jacket कितने थोड़े से में fold होके आ गया है और हम कहीं भी कितनी भी सारे jacket किसी वी अलमारी में रख सकते हैं जब ठंड़क खदम होगी ना तो फिर हम bed box वगेरा या box में भी हम इसी तरीके से अच्छे से fold करके किसी भी bag में डाल कर उसे आराम सा रख सकते हैं जिसमें कि हमारी बहुत सारी जगा बचेगी काफी सारा space हम save कर पाएंगे तो अगर आपके पास कई सारी jacket है और आपको उसको fold करना है तो एक तरीका और है कि आप इस तरीके से पहले तो jackets को fold कर लीजिए जो की तरीका मैंने आपके साथ share किया कि हाफ fold करने के बाद sleep को end कर लीजिए इन करने के बाद जो हमने fold किया हुआ हिस्सा है उसमें उपर का भी part अंदर की तरफ डाल देंगे यह हमने fold कर लिया अब अगर आपके पास धेर सारे jacket है बहुत सारे member हैं आपके गर में तो एक jacket आपने इस तरीके से fold की दूसरी jacket भी fold की और दूसरी jacket को आप मतलब जैसे धेर सारे jacket हो गई तो एक ही jacket में जो space बचता है अंदर की तरफ काफी जगा है देखिए तो उसी जगा में हम एक और jacket को डाल कर रख सकते हैं तो फिर क्या होगा जगा बहुत ही कम खर्च होगी और कितने ही सारे sweater jackets वगेरा हम एक ही अलमारी में और थोड़े से जगा में भी रख पाएंगे हम अपना space सेप कर पाएंगे और ये जुगार मुझे लगता है कि आप लोगों को काफी जादा पसंद आया होगा आप भी winter के जितने भी sweater jacket हों इस तरीके से fold करके रख लीजे चाहे तो जब winter खतम होगी तब आप bed box या box में रखिए या फिर winter में आप अलमारी में भी adjust करके इस तरीके से रख सकते हैं इसी तरीके से हम ladies की cardigan वगेरा होती है उसको भी थोड़े से में fold कर सकते हैं वो भी आज मैं आपके साथ share कर रही हूँ पहले से वह से अच्छे से आप सीधे में रख दीजिए और उसके बाद उपर की तरफ सीधे में ही आपको fold करना है उपर की तरफ और sleeve को इस तरीके जैसे मैं कर रही हूँ वापस से आप खोल दीजिए दोनों तरफ से इसी तरीके से कर दीजिए और पूरा sleeve हमें बाहर की तरफ रखना है अंदर की तरफ थोड़ा थोड़ा हमें fold करना है और उसके बाद उपर का part नीचे की तरफ और नीचे के part उपर की तरफ इस तरीके से जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है अब उठाए एक तरफ की sleeve को आप अच्छे से उसको मतलब सही करने की बाद आप एक तरफ की sleeve को उठा के जो हमारे अंदर जगा space जो बचा हुआ है उसके अंदर इन कर दीजिए दूसरी sleeve को भी इसी तरीके से आप इन कर के रख दीजिए ये तो ये खुलेगा नहीं चाहे जिस तरीके से भी अलमारी से एक कपड़े खीचिए निकालने के चक्कर में कई सारे हमारे गिर जाते हैं खुल जाते हैं वो तो कताई नहीं होने वाला है एक तो ये खुलेगा नहीं उपर से space भी काफी ज़्यादा बचेगा जितने भी कपड़े आप अपने अलमारी में रखना चाहते हो रख सकते हो अगला टिप हमारा है टमाटर से रिलेटेड जभी हम धेर सारी टमाटर मार्केट से खरीद कर ले आते हैं तो फिर उसे रखना होता है काफी टाइम ऐसा होता है कि हम बहुत पके हुए एक टमाटर ले आते हैं गले हुए ले आते हैं या फिर कभी कबार होता है आधा कच्चे होते हैं आधा पके हुए होते हैं तो फिर उन टमाटरों को किस तरीके से स्टोर करना चाहिए वो तरीका मैं आपके साथ शेयर करी हू सबसे पहले आप पके हुए टमाटरों को छाट लीजिए जो कि आपको अलग कर देना है कच्चे एक टमाटर जो कच्चे हैं उनको आप अलग करके रख दीजिए जो पके हुए टमाटर हैं उनको आप अलग कर लीजिए क्योंकि हम इसको अलग-अलग रखेंगे अलग लग रखने से क्या होगा कि जो पक गए हैं टमाटर जो जल्दी खराब हो सकते हैं हमें लगता है कि ये जल्दी खराब हो जाएंगे उन्हें हमें पहले बना लेना होगा जो अधकचे हैं थोड़े सा कचे हैं वो लंबे टाइम तक चल सकते हैं उन्हें आप अलग रखिए अलग रखने से यह होगा कि जो भी हाथ में आए वही आप नहीं बना लेंगे आपको पता है कि हमें पहले कौन से टमाटर खर्च करना है तो पहले तो हमें यहाँ पे मैं जिप लॉक बैग ले रही हूँ अगर आपके पास जिप लॉक बैग नहीं है तो आप कोई भी पॉलिथिन वगेरा भी लेके उसमें भी रख सकते हो कोई दिक्कत नहीं है तो मैंने जो पके हुए टमाटर थे उनको एक बैग में कर दिया है और इसे ही पहले बनाना होगा इसे ही पहले खर्च करेंगे तो जो हमारे कचे टमाटर है तब तक वो पक जाएंगे और जो हमारे पके हुए टमाटर है वो खराब नहीं होंगे तो इस तरीके से हम इसे लंबे टाइम तक फ्रिज में अपने स्टोर कर गे रख सकते हैं आप भी अगर ऐसे टमाटर धेर सारा ले आते हो ना घर में तो इस तरीके से उसको स्टोर कर सकते हो और उसी तरीके से आप उसे यूज़ भी कर सकते हो जिसके वज़े से आपके टमाटर जल्दी चलेंगे मतलब जल्दी खराब नहीं होंगे काफी लंबे टाइम तक चलेंगे और ये टिप मुझे लगता है कि आपको जरूर पसंद आई होगी अगर पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीज़ेगा हमारी जो सेफटी पिन होते हैं जभी भी हमें जरूरत पढ़ती है कहीं जाना हुआ अभी तो शादियों का सीजन चल रहा है कहीं न कहीं जाना ही पड़ता है और अचानक से जब काम लगया अब तो अकसर ही ऐसा होता कि वो नहीं मिलते हैं हम ढूंटे रहते हैं और वो नहीं मिलते हैं छोटी चीज़ें हैं तो इधर उधर हो जाती है जिनके घर में बच्चे होते हैं उनके घर में तो अकसर ये चीज़ हो जाती है कि वो समय पर चीज़ें नहीं मिलती है जो छोटी चीज़ होती है तो यहां पर एक माचिस की खाली डिबिया मैंने ले ली है अक्सरी माचिस घर में खाली हो जाती है डिबी तो इसको फेकने की बजाए एकाट डिबी में आप इस तरीके से सेफटी पिन को रख दीजिए और एक और्गनाइजर जैसा ही होता है यह आराम से खोल जाता है आराम से बंद हो जाता है और फिर आप कहीं भी इसको रख दीजिए तो इसमें से तो पहली बात कहीं गिरेगा नहीं कहीं जाएगा नहीं और उसके बाद जब भी आपको जरूरत होगी तो आप माचस के डिप भी को खोलेंगे एक safety pin निकालेंगे यूज करेंगे और फिर बस आदत में हमारी ये होनी चाहिए कि हमने जहां से चीज़े उठाई हैं वही हम रख दें अगला टिप है हमारा हमारे जो चश्मे होते हैं उन्हें साफ करने से related क्या होता है कई बार हम इसे use करते करते याई कहीं भी रख देते हैं housewife होती है तो वो kitchen में अकसर ही रख देती है मेरे साथ तो ये अकसर होता है तो हमारा जो चश्मा होता है काफी ज़्यादा गंदा हो जाता है इस क्रचे जा जा जाते हैं तो यहां पर मैंने लिया है vinegar और एक cotton का टुकड़ा ले लिया है vinegar को मैं उसमें dip करूंगी हलका सा dip करूंगी vinegar से जिससे की जो cotton है जो रूवी हमने ली है वो अच्छे से उसमें से भीग जाए vinegar से जाता नहीं लेना है थोड़ा सा हलका सा उससे वो गीला हो जाए तो फिर यह तो सिर्फ चोटा सा glass है तो आप इसे अच्छे से रब कर दीजी हलक के हाथों से और उसके बाद इसे अच्छे से इसका जो पूरा ही आप साफ कर सकते हैं कभी कबार क्या होता है मैं इसे पर्शमर ढाल के ऐसे लेते जाती हूं तो यह अक्सर ही गंदा हो जाता है तो मैं ऐसे इसे अच्छे से clean कर लेती जै तो यह बहुत अच्छे से clean हो जाता है इसके बाद इससे 2 मिनिट हम ऐसे जाए च्छोड़ देंगे थोड़ा सा सूख ज जाने के बाद इसका जो रिजल्ट आएगा ना वो आपको चौका देगा काफी अच्छे से साफ हो जाता है एकदम जैसे मतलब पहले होता है धुंदला धुंदला सा दिखाए देता था स्क्रेचिस थे तो वो सब भी हट जाते हैं और काफी अच्छे से यह क्लीन हो जाता है तो अगर आपके चश्मा जो होता है जो आप यूज करते हो बहुत जल्द जल्दी इस तरीके से गंदा हो जाता है और धुंदला सा दिखाए देने लगता है उससे तो उसके ग्लासेस को आप इस तरीके से साफ कर सकते हो देखिए अभी कितना जादा अच्छे से यह क्लीन हो चुका है और मेरा जो काम है वो बन चुका है मैं तो इसमा यूज करती हूँ अगर आप भी उस करते हैं तो आप यह तरीका आज मा सकते हैं गास टोब ये टिप है हमारअ क्या होता है जब हम खना भना बनाते हैं तो कमtal गेर गिया जोड़ा assumption मैं तुक हभी और चियवा पानी सीन साथ है Google BY devletません ये पाउडर्र भी केंडblem भी गाउडरी कीम्हाठी अध्यमgeb पहली रागाद जटना को या प्रिंगर लिया माद करने बाद थोड़ा सा दिश वाश लिया है आप छाहे तो शैंपु ले सकते हैं या फिर इजी ले सकते हैं या फिर डिटर्जिन भी ले सकते हैं और उसको एक स्क्रबर लेकर अच्छे से स्क्रब का लीजिए अच्छे से स्क्रब का लीजिए जितना भी तेल होगा जितना भी श्टिकी हो जाएगा ये जितना दूद वगेरा गिरा होगा जितनी भी चमक इसकी चली गई होगी न वो एकदम से अच्छे से ये क्लीन हो जाता है एकदम चम चमा उठता है ये तरीका म और उसके बाद कोई भी एक कपड़ा ले लिजे मतलब जैसे गीला हो हलका सा कपड़ा उसी कपड़े से आप अच्छे से पोछ दीजे और ये जितनीगर्ता भी हैं। आप अपने किचिन के टाइल वगेरा को भी ऐसे क्लीन कर सकते हो वो भी बहुत अच्छे से चमचमा उठेंगे बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं तो यह तरीका मुझे काफी जादा अच्छा लगता है अब मैंने गीला कपड़ा ले लिया है और उसी से अच्छे से पोच आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया होगा तो लाइक शेयर कॉमेंट कीजिए और मेरी चैनल पर नए होंगे ना तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए घचलिया मिलती हूं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई और नमस्ते